इस समय हमारे साथ मौजूद है मिस्टर सुबीर जी, जो कि कहीं ना कहीं cross country paragliding pre world cup 2023 India में अपना सहयोग दे रहे थे। तो आइए जानते हैं इनसे किस तरह का सहयोग इनका रहा और इनके खुद के बारे में। सर, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, thank you very much.
Sir, आप इस इवेंट में किस तरह का सहयोग दे रहे थे?
तो मैं इस इवेंट में काफ़ी भूमिका निभाई। एज अ Paragliding पायलट तो मेरा प्राइमरी रोल था यहाँ आने का और हिस्सा लेने का, बट पायलट की जो फील्ड होती है उसी में से कुछ पायलट चुने जाते हैं टास्क कमेटी के लिए, जो कि ये डिसाइड करते हैं हर दिन मौसम के हिसाब से क्या टास्क करना है।
जी।
और एक वेदर एक्सपर्ट रहता है, तो मेरे को वेदर एक्सपर्ट भी चुना गया और टास्क कमेटी में हिस्सा लेने का हिस्सा लेने का भी मौका मिला। तो मेरा काम ये था कि रोज़ सुबह वेदर फोरकास्ट देखना और उसके हिसाब से टास्क बनाना जो कि सब पायलटों के लिए सेफ़ हो और एंजॉयबल भी हो।
जी, तो सर, बीर बिलिंग की घाटी में इस इवेंट में किस तरह का मौसम आपको देखने को मिला?
देखिए, बीर बिलिंग वर्ल्ड फेमस है अक्टूबर में फ्लाइंग के लिए, बेस्ट वेदर के लिए, और इस बार भी बीड़ ने हमें निराश नहीं किया। हमारे पांच फ्लाइंग दिन थे और पांचों दिन मौसम बहुत अच्छा रहा फ्लाइंग के लिए, क्लियर रहा, हवा भी ज़्यादा तेज़ नहीं थी, सेफ रहा और थर्मल हमें थर्मल के हिसाब से हमें उड़ना होता है और थर्मल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी रही, तो पूरा साथ दिया हमें बीड़ ने फ्लाइंग के, के लिए।
जी। जी अ, सर, आप Paragliding से काफ़ी समय से जुड़े हैं, तो क्या कहना चाहेंगे इस स्पोर्ट के बारे में?
देखिए, ये बहुत एडवेंचर स्पोर्ट तो है ही, मगर दुनिया में कई जगह हैं जहाँ लोग पायलट्स फ्लाइंग के लिए जाते हैं, मगर उन सबसे मेरे पर्सनली, मैंने यूरोप में भी फ्लाई किया है, यूएसए में भी फ्लाई किया है, ब्राज़ील वगैरह में भी Paragliding वर्ल्ड कप भी लड़े हैं, मगर बीड़ से बढ़िया एक फ्लाइंग अरीना मेरे लिए तो पर्सनली अभी तक मैंने नहीं देखा और बहुत अच्छा रहा यहाँ पे प्री वर्ल्ड कप, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे चल के Paragliding वर्ल्ड कप भी यहाँ पे फिर से एक बार हो।
जी सर, जैसे कि आपने बताया कि आप देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी इस तरह के बड़े आयोजन में हिस्सा लेते रहे हैं, तो अ, किस तरह से आप देखते हैं कि अ, इस स्थान का कितना महत्व है?
देखिए, Paragliding एक बहुत वेदर डोमिनेटेड स्पोर्ट है और दूसरा एक टेरेन चाहिए होता है हमें फ्लाइंग के लिए, पहाड़ अच्छे चाहिए होते हैं, हवा अच्छी चाहिए होती है।
और ख़ास करके ये जो अक्टूबर नवंबर का महीना है, ये दुनिया भर में कहीं पे भी इतना अच्छा मौसम नहीं रहता है जितना बीड़ में रहता है।
जी।
और तो इसीलिए हम देखते हैं कि देश विदेश से सारे पायलट, तमाम पायलट अक्टूबर में यहाँ आते हैं और अक्टूबर में फ्लाइंग के लिए बीड़ से बढ़िया दुनिया में कोई जगह नहीं है।
अ, इतने दिन अ, ये आयोजन चला रहा, तो क्या किसी तरह का मौसम या फिर वेदर की तरफ से कोई व्यवधान इसमें रहे या फिर बहुत अच्छा ये इवेंट रहा, कैसा रहा?
जी, बहुत अच्छा रहा। कंपटीशन से पहले कुछ दिन हमें यहाँ पे तूफान भी आया, बारिश भी हुई और ये तमाम जो पीछे पहाड़ हैं ये बर्फ़ से ढके हुए थे, तो ऐसा लग रहा था कि शायद मौसम इस बार इतना अच्छा नहीं रहे, बट एन मौके पे पहले टास्क से ही हमें इतना अच्छा मौसम मिला यहाँ पे कि आ, मतलब फ्लाइंग का पूरा आनंद लिया सभी पायलटों ने और वेदर की तरफ से कोई भी छोटी सी भी अड़चन नहीं आई।
जी। और यहाँ की जो अ, आपको इस इवेंट में जो सुविधाएं मिली उसके बारे में क्या कहना है?
देखिए, सुविधाएं तो मतलब ऑर्गेनाइजेशन BPA की तरफ से और वर्ल्ड कप कमेटी की तरफ से बहुत ही अच्छी रही। और ख़ास करके मैं कहना चाहूँगा कि जो खाने पीने का बंदोबस्त था लॉन्च पे वो बहुत ही बढ़िया था।
जी।
और सारी बाकी फैसिलिटीज़, पायलट को टाइम पे लॉन्च पे ले जाना, और कई पायलट लैंडिंग पे नहीं आ पाते हैं किसी कारण, फ्लाइंग में डिफ़िकल्टी हो जाती है, वो दूर दूर कहीं लैंड किए हैं, उनको रिट्रीव करना, सारा बंदोबस्त एक बिल्कुल टॉप क्लास ए वन रहा।
जी। जी, अ, तो ये इवेंट तो बहुत अच्छे से सम, इसका समापन हुआ। अ, आने वाले अ, समय में हम किस तरह के आयोजन यहाँ पर देखने को हमें मिल सकते हैं?
हाँ जी, तो ये क्रॉस कंट्री फ्लाइंग का था कंपटीशन।
जी।
तो और भी टाइप की फ्लाइंग होती है, एक्यूरेसी चैम्पियनशिप होती हैं, एक्रोबैटिक चैम्पियनशिप होती हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा कि हर टाइप की फ्लाइंग के कंपटीशन यहाँ आयोजन किए जाएं और ख़ास करके क्रॉस कंट्री फ्लाइंग के लिए ये वर्ल्ड मैप में एक इम्पॉर्टेंट वेन्यू बने और न ही अपने इंडियन नेशनल और Paragliding वर्ल्ड कप यहाँ आयोजन हो, बट कई सारे ऐसे देश हैं यूरोप वगैरह में जहाँ मौसम अच्छा नहीं रहता है और वो अपने नेशनल चैम्पियनशिप ब्राज़ील में, कोलंबिया में या और दूसरे देशों में ऑर्गेनाइज करते हैं, तो वो अपने नेशनल चैम्पियनशिप भी यहाँ आके बीड़ में ऑर्गेनाइज करें, ये भी मैं उम्मीद कर सकता हूँ।
जी। जी। सर, अ, क्योंकि ये प्री वर्ल्ड कप है तो वर्ल्ड कप के लिए आप कैसे देखते हैं, एज अ वेदर एक्सपर्ट, किस तरह की ये अ, जो घाटी है किस तरह की ये रहने वाली है?
देखिए, ये एक बीड़ का बहुत अच्छा पॉइंट है कि साल में दो बार, एक ये अक्टूबर नवंबर में और दूसरा स्प्रिंग में, बसंत में, अप्रैल अप्रैल के महीने में मौसम बहुत रिलायबल और प्रिडिक्टेबल रहता है और फ्लाइंग के लिए बहुत अच्छा रहता है।
जी।
तो ये एक बहुत ज़रूरी पॉइंट है क्योंकि जब हम वर्ल्ड कप लेवल के कंपटीशन ऑर्गेनाइज करते हैं तो ये वेल इन एडवांस हमें बताना पड़ता है कि छः महीने पहले, एक साल पहले कि इस दिन के इस हफ्ते में ये कंपटीशन होगा।
जी। जी।
तो ये प्रिडिक्ट करना कि उस उस महीने में अच्छा मौसम हो ना हो, वो अक्सर फ्लाइंग साइट्स में मुश्किल होता है, मगर बीड़ हमेशा अक्टूबर में और अप्रैल में अच्छा मौसम ही आता है यहाँ पे। तो ये एक वर्ल्ड कप लेवल के कंपटीशन ऑर्गेनाइज करने के लिए एक सहूलियत है कि वेदर प्रिडिक्टेबल रहता है यहाँ पे। तो यहाँ पे ज़रूर वर्ल्ड कप आगे चल के हो, मैं उम्मीद करता हूँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर इस तरह की इन्फॉर्मेशन देने के लिए।
Thank you.